नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग मैं इस वर से गामना करता हूं आप जहां पर भी रहें स्वस्त रहें मस्त रहें दोस्तों आज हम आपको जंगली भिंडी के अंसूने अलबुत और जपर जस्त फायदों को बारे में बताएंगे हम जिस भिंडी को खाने में इस्तमाल करते हैं उस भिंडी से या जंगली भिंडी बिल्कुल अलग होती है इसकी खेती नहीं होती ये अपने आप उत्पन होती है जब को सहर के नजदीक रास्तों किनारे या फिर गाउं के आसपास तलाबों किनारे पाये जाती है इसकी उचा महाज एक से तीन फिर तक होती है और इस पर भिंडी की तरह समस्त भाग पर रोय लगे होते हैं तथा भिंडी की तरह ही इस पर फूल लगे होते हैं लेकिन जंगली भिंडी के फल भिंडी से छोटे अकार में होते हैं और इसके अंदर भिंडी के समानी छोड़ छोटे बीज ह दोस्तो जंगली भिंडी के कई अन्या पर्यातिया भी पाय जाती है जिस पर पीले व गुलाबी या फिर सफेद रंग के फूल लगे होते हैं लेकिन सभी के गुण धर्म एक समानी होते हैं जंगली भिंडी और सदिया गुणों से भरपूर होती है सदियों से इसका परयोग और सदियों में होता रहा है आरिवेद की गुणों की बात करें तो जंगली भिंडी स्वाद में कटू, मधूर और तिक्त होती है ये कफवात सामक और सीतल प्रकिर्तिकी होती है इसके अलावा या पेट को साप भी करती है तथा आख तथा हिर्दे के लिए हीतकारी होती है दोस्तों इसके पत्यों का गुर्ण धर्म कामो तेजक होता है या सिग्र पत्तन या फिर पूर्सों की कमजोरी का बहुत अच्छा इलाज करती है साथी साथ या पूरे सरीर के खून को साप करने वाली भी होती है साथी या सरीर में उत्वपन हुए चर्म भीकारों को दूर करने वाली होती है इसके अलावा ये diabetes के मरिजों के लिए बहुती फायदेमंद होती है इसके साथ इसका प्रयोग यौन दुरबलता को मिठाने के लिए भी किया जाता है यानि इसका प्रयोग पूरसों के लिए किसी बरतान से कम नहीं है तो इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में पूरी जनकारी देंगे वीडियो चलग रहे तो वीडियो को लाइक और हमरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजीगा जिससे आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियो की जनकारिया मिलती रहेगी दोस्तो इस जंगली भिंडी के भीजो का क्वाथ या फिर भाट बना कर 15 मिली की मातरा में रोजाना पीने से सरीर की दुरबलता मिठती है और तंत्री का तंत्र मजबूत बनता है जिन लोग को सपन दोस की बिमारी होती है, परमे और धात की बिमारी होती है, ऐसे लोग को इसका सेवन जरूर करना चाहिए इसके साथ इसके परयोग से बिर्य की क्वाल्टी बढ़ती है तथा बिर्य विकार धूर होते है दोस्तों इसका सरल और आसान पर्योग है इस भिंडी की फोलो को सबसे पहले आप दोलने चाओं में सुखा लें सुखाने के बाद मोटा मोटा करके पीसले यानिक इसका चूड बना लें इस चूड को रुजाना एक चमस की मत्रा में दूद के साथ सेवन करें तो कोछी दिनों में लगातार लेते रहने से सरीर की जो रोगों से रहने के सकती है वह बढ़ जाती है साथ इससे डेवेटीज कंटोल में होता है साथ सारिक सकती को भी बढ़ाती है नसों की कमजोरी को दूर करती है सरीर को हुष्ट पूष्ट और बलवान बनाती है तो आज के इस वीडियो में हमने आपसे जंगली भिंडी के फायते बताए अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और उपने फ्रेंड्स और फेल में सेर जरूर करें साथ मैं इस चैनल को सबस्क्राइब परें बेल आइकन दबाए नमस्कार दोस्तो